कोरोना वाइरस की मार से जूज रहे चीन के युनान प्रांत में सौंवार को एक वएक्ति की मौत हन्ता वाइरस से हो गई पीडित वैक्ति काम करने के लिए बस से शडोंग प्रांत लोट रहा था उसके शरीर में हन्ता वाइरस पॉजिटिव पाया गया इसके बाद बस में सवार 32 सन्ने लोगों की भी चांच की गई चीन के सरकारी अकवार Global Times ने इसकी जानकारी दी जिसके बाद सोचल मीडिया पर बवाल हो गया बड़ी संख्या में लोग ट्वीट करके ये डर जता रहे हैं कि ये कहीं कोरोना वाइरस की तरह महमारी ना बन जाए लोग कह रहे हैं कि अगर चीन के लोग जनवरों को जिन्दा खाना नहीं बन करेंगे तो ये होता रहेगा आईए आपको बताते हैं कि हंता वाइरस क्या होता है एक्सपर्ट्स का मानना है कि हंता वाइरस कोरोना वाइरस के जितना घातक नहीं है ये चूहे या गिलहरी के संपर्क में इनसान क्याने से फैलता है Center for Disease Control and Prevention के मताबिक चूहों को घर के अंदर और बाहर करने से हंता वाइरस के संकर्मन का खत्रा रहता है यहां तक कि अगर कोई व्यक्ति स्वस्थ है और फिर भी वो हंता वाइरस के संपर्क में आता है तो उसके संकर्मित होने का खत्रा रहता है हलांकि हंता वाइरस एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में नहीं जाता लेकिन यदि कोई वेक्ति चूहो के मल और पेशाबादी को छूने के बाद अपनी आँख, नाँख और मूँ को छूता है तो उसके हंता वाइरस से संक्रमित होने का खत्रा बढ़ जाता है इस वाइरस से संक्रमित होने पर इंसान को बुखार, सिर्दर्द, शरीर में दर्द, पेट में दर्द, उल्टी और डायरिया जैसे लक्षन होते हैं अगर इलाज में देरी होती है तो संक्रमित इंसान के फेफ़णों में पानी भी भर जाता है उसे सांस लेने में भी परेशानी होती है CDC के मुताबिक हंता वाइरस जान लेवा है इससे संक्रमित वेक्तियों के मरने का आखड़ा 38% है चीन में हंता वाइरस का ये मामला ऐसे समय पर सामने आया है जब पूरी दुनिया वुहान से निकले कोरोना वाइरस की मामारी से जूज रही है कोरोना वाइरस से अब तक 16,500 लोगों की मौत हो गई है यही नहीं अब तक दुनिया के 3,82,824 लोग कोरोना वाइरस से संक्रमित हो चुके हैं कोरोना वाइरस की व्यापकता का अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है कि अब ये वाइरस दुनिया के 196 देशों में फैल चुका है। कोरोना के बाद अब हंता से लोग दहशत में आ गए हैं।